Hello friends, welcome to garden tips. I am Mita Bishnoi. ये रंग बिरंगे कप्स, मग्स जो आपके घर में कुछ डिस्कार्ड हो गए हैं, किसी भी वजह से कुछ ब्रोकन है, चिप ऑफ हो गया है, या आप बोर हो चुके हैं, या सारे उसके जितने साथी हैं वो टूट चुके हैं, एक अकेला रह गया है, किसी भी कारण से आपका ये डिस्कार्डेड जो मग है, इसमें चलिए हम लोग कुछ गार्डनिंग करते हैं, कुछ ऐसे प्लांट्स लगाते हैं ताकि ये मग खूबसूरत लगने लगे और आपके बगीचे में भी बहुत सारी खुशियाँ आ जाएं। तो सबसे पहले मैंने ये मग लिया है, कॉफ़ी का है ये, थोड़ा बड़ा सा है और इसमें मैंने हवाथिया लगाया है। और ये एक बहुत easy to grow, less care में और लेस फर्टिलाइज़र, लेस सॉइल में हो जाते हैं। वही सारे प्लांट्स हम लोग ने सारे पॉट्स में लगाया है। इसमें मैंने कुछ कॉम्बिनेशन में लगाए हैं, जैसे वॉन्डरिंग जू है और साथ में कुछ कैलंकोई की एक वैरायटी है, ये कॉम्बिनेशन में लगाया है और लगाए हुए बहुत अरसा हो गया है, फिर भी ये बहुत अच्छे से ग्रो कर रहे हैं। ये सारे सॉइल में हैं विदाउट होल। और इसमें क्या किया है, नीचे कुछ खंगर रखे हैं और ऊपर पॉटिंग सॉइल में ये प्लांट्स लगा दिए हैं। खंगर इसलिए लगाया है ताकि सारा एक्स्ट्रा पानी जो आता है वो नीचे सेटल हो जाए। आप उसकी जगह कुछ वो चारकोल भी रख सकते हैं खंगर के साथ। अब ये एक और मग हम लोग देखते हैं, इसमें भी मैंने हवाथिया ही लगाया है और ये बहुत खूबसूरत लग रहा है। इसको भी लगाए हुए कुछ वक्त हो चुका है और ये खूब अच्छे से इसमें ग्रो कर रहा है। हल्का फुल्का पानी डाल देती हूँ इन सब में। ये कैलेसिया फ्रेगरेंस है और चेन प्लांट भी कहते हैं इसको, और इसमें बहुत लंबी लंबी चेन निकलती हैं और उसके बाद ऐसी फ्लारेट से निकलती है और बहुत खूबसूरती से ग्रो करता है। इसको भी लगाए हुए कुछ वक्त हो गया और प्लांट बहुत अच्छे से ग्रो कर गया है और मिट्टी भी बहुत ज़्यादा नहीं है इसमें, मगर फिर भी ग्रोथ प्लांट की बहुत बढ़िया है और ये रखा हुआ बहुत खूबसूरत लगता है। ब्राइट से एक कप में है। अब ये देखते हैं, कुछ मग्स मेरे पास थे जो मेरे को ख़ास मेरे पसंद नहीं आ रहे थे क्योंकि उनमें डिस्कलरेशन हो गया था मग में, यूज़ करते करते स्टेन भी हो गए थे। तो अब इनमें पानी में लगाया हुआ है सब। ज़्यादातर इसमें स्नेक प्लांट, मनी प्लांट, कुछ पोथोस और ये स्विस चीज़ प्लांट और विंटर्स के कुछ क्रिजेंथेमम के फ्लावर्स थे, वो तोड़ के लगा देती हूँ अक्सर इनमें।
और सब में रूटिंग हो चुकी है। इनफैक्ट मैंने इसमें स्पाइडर प्लांट भी लगाया हुआ है, अब देख के मेरे को याद आया। और सब में रूटिंग हो चुकी है और बहुत खूबसूरती से ग्रो कर रहे हैं। तो ये देखिए, ये सारे मग्स को हम लोग ने कितनी अच्छी तरह से इस्तेमाल किया है। कुछ को सॉइल में लगा के प्लांट्स को और कुछ पानी में, और बहुत खूबसूरती से इनको घर के अंदर भी सजा सकते हैं। I hope आपको ये वीडियो अच्छा लगा। अगर अच्छा लगा तो ज़रूर लाइक करिए और मेरा चैनल सब्सक्राइब। Thank you.